आपको पता है भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने 41 साल बाद ओलंपिक खेलों में अपने नाम पदक किया हुआ है। यानी कहने का मतलब सीधा सा है कि इससे पहले आप देखेंगे 41 साल पहले यानी कि 1980 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने स्वर्ण पदक अपने नाम किया हुआ था मास्को ओलंपिक में। और उस समय आप देखेंगे तो कप्तान कौन थे? वासुदेवन भास्करन थे। उनके नेतृत्व में आप देख सकते हैं कि 1980 में गोल्ड मेडल मिला था। इसके बाद आप देखेंगे कि 1980 के बाद जितने भी आपके ओलंपिक हुए हैं उसमें भारतीय पुरुष हॉकी टीम को कोई भी पदक हासिल नहीं हुआ है। अब जाके आप देख रहे हैं कि जापान की टोक्यो शहर में आपके जो आयोजित ओलंपिक आयोजित किए जा रहे हैं इसमें भी भारतीय पुरुष हॉकी टीम को कांस्य पदक मिला हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि बहुत बड़ी एक तरह से आप कह सकते हैं कि जीत कहलाई। और आप देखिए कि एक लंबा वनवास काट के एक तरह से आप कह सकते हैं कि हासिल हुआ है। बीच के समय में आप देख सकते हैं कि भारतीय पुरुष हॉकी टीम को निराशा ही हाथ लगी है। एक तरह से आप ये भी कहिए कि उनका टाइम ही खराब रहा है। इसके बारे में कुछ और भी पॉइंट है, उन्हें भी आप लोग देख लीजिएगा। हो सकता है कि आपकी परीक्षा में इनसे क्वेश्चंस बन जाएं और वैसे बने भी ना तो अभी आप देख रहे हैं कि ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा है, प्रधानमंत्री से लेकर राष्ट्रपति और भी आपने देखा है हमारे यहाँ के लीडर हैं और भी नेता हैं और भी लोग हैं, वो भी ट्वीट कर रहे हैं और शुभकामनाएं दे रहे हैं। तो आप देखेंगे कि किसे हराया है भारतीय हॉकी टीम ने? जर्मनी के खिलाफ मैच को 5-4 से जीत लिया है। किसने? भारत ने। और भारत की ओर से आप देखेंगे सिमरनजीत सिंह ने 2, जबकि रुपिंदर, हार्दिक और हरमनप्रीत ने 1-1 गोल दागे हैं। इससे पहले आपको बता दूं तो ओलंपिक के इतिहास में भारतीय पुरुष हॉकी टीम का यह तीसरा कांस्य पदक है। इससे पहले आप देखेंगे 2 कांस्य पदक अपने नाम भारतीय पुरुष हॉकी टीम कर चुकी है। एक तो आप देखेंगे 1968 में कांस्य पदक जीता था और एक आपका 1972 में। और इसके बाद आप देखेंगे कि 8 स्वर्ण पदक अपने नाम किए हुए हैं और एक रजत पदक भी जीता हुआ है। आप कहिए कि 1980 के पहले हमारी जो पुरुष हॉकी टीम है इसकी स्थिति बहुत बेहतर थी। और आप समझिए कि 8 बार गोल्ड मेडल जीतना एक बहुत बड़ी बात होती है। आप लोग इन्हें भी देख लीजिए कब क्या गोल्ड मेडल कब जीता है, सिल्वर कब जीता है, ब्रॉन्ज कब जीता है, और उस समय कौन कप्तान था भारतीय पुरुष हॉकी टीम का और कहाँ हुए थे ये खेल, इन्हें भी याद रखिए और सन को भी याद रखिएगा।
सबसे पहले आप देखें तो 1928 में जो आपके एम्स्टर्डम में ओलंपिक हुए थे, इसमें भारतीय पुरुष हॉकी टीम को स्वर्ण पदक मिला था। और इसके कैप्टन इस समय कौन थे? तो जयपाल सिंह मुंडा इस समय कप्तानी कर रहे थे। फिर आपने देखा होगा कि 1932 में आपका लॉस एंजल्स ओलंपिक हुए थे लॉस एंजल्स में, और इसमें आपने की भारतीय टीम ने स्वर्ण पदक अपने नाम किया हुआ था। और इसमें आप देखेंगे कि इस समय के कप्तान कौन थे, कैप्टन कौन थे? कप्तान लाल शाह बुखारी। फिर आपने देखा होगा कि 1936 में बर्लिन में होते हैं आपके ओलंपिक, और इसमें भी भारतीय पुरुष हॉकी टीम स्वर्ण पदक अपने नाम करती है। और इसके आप देखेंगे कि ध्यानचंद इस समय कप्तान थे। और आपने देखा होगा कि ध्यानचंद हॉकी के बहुत बड़े खिलाड़ी भी रहे हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि 1948 में आपके ओलंपिक खेल होते हैं, ये लंदन में हुए थे, और इसमें भी आप देखेंगे कि भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने स्वर्ण पदक अपने नाम किया हुआ था। और इसके कप्तान कौन थे इस समय? किशन लाल। कौन थे? किशन लाल। उसके बाद आप देखेंगे कि 1952 में होते हैं आपके, यानी कि 4 साल बाद आप देखते हैं ना, होते हैं ना, तो हेलसिंकी में हुए थे। हेलसिंकी ओलंपिक 1952 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने स्वर्ण पदक फिर से जीता। और इस समय कप्तान कौन थे? केडी सिंह। फिर आपने देखा होगा कि 1956 में आपके ओलंपिक होते हैं, ये आपकी मेलबर्न में हुए थे, इसमें भी भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने स्वर्ण पदक अपने नाम किया। इस समय कप्तान कौन थे? बलबीर सिंह सीनियर। यानी कि आप कह सकते हैं कि लगातार 6 बार भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने प्रथम स्थान प्राप्त किया और गोल्ड मेडल अपने नाम किया। तो आप समझ सकते हैं कि उस समय हमारी हॉकी टीम कितनी मजबूत रही होगी कि लगातार 6 बार अपने प्रथम नंबर पर बने रहना एक बहुत बड़ी बात होती है। फिर आप देखेंगे कि 1956 के बाद 1960 में होते हैं आपके, ये आपके रोम में हुए थे, इन्हें आप लोग रोम ओलंपिक कहते हैं। और इसमें हमारी पुरुष जो हॉकी टीम थी इसमें रजत पदक अपने नाम किया हुआ था। और इस समय हमारे कप्तान कौन थे? लेस्ली क्लोडियस, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि आपके 1964 में होते हैं, ये आपके टोक्यो में हुए थे, टोक्यो में, ये जापान है ना, इसी के एक बार और पहले आप देख सकते हैं कि हुए थे, उसमें हमारी पुरुष हॉकी टीम ने स्वर्ण पदक अपने नाम किया था, यानी कि गोल्ड मेडल इसमें भी अपने नाम किया। और इस समय कप्तान कौन थे? चरणजीत सिंह। फिर आप देखते हैं कि 1968 में आपके ओलंपिक खेल होते हैं, ये आपके मैक्सिको सिटी में हुए थे, इसमें हमारी पुरुष हॉकी टीम ने कांस्य पदक अपने नाम किया हुआ था। और इसमें आप देखेंगे कि आपके गुरबख्श सिंह और प्रीतिपाल सिंह ये दोनों आपके कप्तान रहे थे। फिर आप देखेंगे कि आपके 1972 में आपके ओलंपिक होते हैं, ये आपके म्यूनिक में हुए थे, जिन्हें आप लोग म्यूनिक ओलंपिक के नाम से जानते हैं। इसमें भी भारतीय पुरुष टीम ने कांस्य पदक अपने नाम किया था। और इसके कप्तान कौन थे इस समय? हरमीत सिंह। फिर आप देखते हैं कि 1976 में आपके ओलंपिक होते हैं, ये आपके मॉन्ट्रियल में हुए थे और इसमें भारतीय हॉकी टीम को, भारतीय पुरुष हॉकी टीम को हार मिली थी, यानी कि कोई भी पदक अपने नाम नहीं किया था और 7वें स्थान पर हमारी टीम रही थी। फिर आप देखेंगे कि मास्को में हुए थे आपके 1980 में ओलंपिक, इसमें भी हमारी पुरुष हॉकी टीम ने स्वर्ण यानी कि गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। और इस समय इसके कप्तान कौन थे? वासुदेवन भास्करन। ठीक है, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा और आप लोग पहले को याद रखिएगा कि पहली बार भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कब गोल्ड मेडल जीता था। हो सकता है कि क्वेश्चन आपसे पूछ ले। फिर आपने देखा होगा कि 1984 में आपकी ओलंपिक हुए थे और ये हुए थे आपके लॉस एंजल्स में। और इसमें आप देखेंगे कप्तान कौन थे इस समय भारतीय पुरुष हॉकी टीम के? जफर इकबाल, जफर इकबाल। और भारतीय पुरुष हॉकी टीम को इसमें कौन सा स्थान मिला था? 5वां स्थान। इसके बाद आप देखेंगे निराशाजनक ही इनका प्रदर्शन रहा है। फिर आपके 1984 में होते हैं लॉस एंजल्स में ओलंपिक, और इसमें बता चुका हूं कि आपके 5वें स्थान पर रहे थे। फिर आपने देखा होगा कि 1988 में होते हैं सेओल में ओलंपिक, और इसमें इस समय कप्तान कौन थे? सौम्य मन्न पांडे, सौम्य मन्न पांडे। और इसमें भारतीय हॉकी टीम को कौन सा नंबर मिला था? 6वां स्थान। फिर आप देखते हैं कि 1992 में आपके ओलंपिक होते हैं, ये आपकी बार्सिलोना में होते हैं और इस समय हमारे कप्तान कौन थे? पारगट सिंह। और इसमें आप देखेंगे भारतीय पुरुष हॉकी टीम को कौन सा स्थान मिला था? 7वां स्थान। फिर आप देखेंगे कि आपके 1996 में होते हैं ओलंपिक, ये आपके अटलांटा में हुए थे और इस समय भी आप देखेंगे हमारे जो कप्तान साहब थे परगट सिंह थे, इसमें भी आप देखेंगे 8वां स्थान मिला था। फिर आप देखेंगे कि सिडनी में हुए थे आपके सन 2000 में और इसमें कप्तानी कौन कर रहा था? रमनदीप सिंह। और इसमें भारतीय पुरुष हॉकी टीम को 7वां स्थान मिला था। फिर आपने देखा होगा कि सन 2004 में हुए थे एथेंस में और इसमें आप देखेंगे दिलीप तिर्की हमारे कप्तान थे और हमारी भारतीय पुरुष हॉकी टीम को कौन सा स्थान मिला था? 7वां। फिर आप देखेंगे कि 2012 में आपके लंदन में हुए थे और इसमें आपने देखा होगा कि कप्तान कौन थे इस समय? भारत छेत्री। और इसमें भारतीय पुरुष हॉकी टीम को 12वां स्थान मिला था। फिर आपने देखा होगा कि पिछली बार 2016 में रियो में हुए थे और इस समय आपके कप्तान कौन थे? PR Sreejesh. और इसमें हमारी पुरुष टीम को यानी कि पुरुष हॉकी टीम को 8वां स्थान मिला था। और अभी आप देख रहे हैं कि टोक्यो जापान में हो रहे हैं ओलंपिक 2020 और इसमें हमारे कप्तान कौन थे? मनप्रीत सिंह। और इसमें आप देखेंगे कांस्य पदक हमारी पुरुष हॉकी टीम को हाथ लगा हुआ है। तो आपने देखा है कि इतिहास में किस तरह से उतार चढ़ाव रहा है और इस बार हमारी पुरुष टीम खाली हाथ नहीं आई हुई है। तो इन्हें सब पॉइंटों को याद रखिए, कभी इस तरह के क्वेश्चंस भी आ जाते हैं और क्वेश्चंस ना आए तो फिर भी आप लोगों को मालूम तो होना चाहिए कि आपकी पुरुष हॉकी टीम ने किस तरह का प्रदर्शन किया हुआ है, क्या हाल है आपकी टीमों के। ठीक है।